Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो एक बार फिर वापस आ चुका हूँ एक और धमाकेदार वीडियो लेके, और आज हम बात करने वाले हैं एट्थ चैप्टर की। तो जैसा कि आपको यार पता होना चाहिए कि इस सीरीज में हम करने वाले हैं क्या, हम क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू पूरे पूरे चैप्टर्स को समझते हैं, सिर्फ क्वेश्चन आंसर्स के थ्रू। तो बड़ी धमाकेदार और मजेदार सीरीज है, मुझे बहुत मजा आ रहा है इसको करने में और आपको भी आई होप मजा आ रहा होगा पढ़ने में। ठीक है, तो आज का हमारा चैप्टर कौन सा होने वाला है, winds storms and climate. Eighth chapter आपका एनसीईआरटी का। फटाफट क्वेश्चन आंसर्स देखेंगे, पूरा चैप्टर समझ डालेंगे। हर बार कहता हूँ, इस बार भी कहूँगा कि अगर भाई देखो आपने पूरा चैप्टर समझा है तो उससे अच्छी तो कोई बात ही नहीं है, बट नहीं समझा तब ये वीडियो आपके लिए परफेक्ट रहेगी। ठीक है, और समझा भी है तो, तो भाई मस्त है, फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है। थोड़ा जूम आउट कर लेते हैं, ओके जी, एंड चलो अब समझते हैं सारे क्वेश्चंस। बहुत ही सिंपल है, पहले आपको फिल इन द ब्लैंक्स करने हैं, बट मैं आपको साथ के साथ समझाता भी जाऊंगा। तो विंड कैसी एयर होती है? विंड एक मूविंग एयर होती है। विंड होता क्या है भैया? देखो जब भी एयर, एयर पता है ना आपको, एयर जब भी मूव करती है तो उसे कहते हैं विंड। आ गया समझ में? Next, winds are generated you. अब भाई विंड का भैया कॉज क्या होता है? भैया विंड्स क्यों जनरेट होती हैं, क्यों हवा इधर से उधर जाती है, बहती है? देखो सिंपल सी बात यह है, दुनिया का रूल है हर चीज़ बैलेंस पे चलती है। अगर किसी के पास, अगर कहीं कोई चीज़ ज़्यादा है और कोई चीज़ कम है तो बैलेंस बनाता है हमारा नेचर, हमें जिसके पास ज़्यादा उसके पास कम आएगा। तो सिमिलरली एयर का होता है, जहाँ पे एयर का प्रेशर ज़्यादा है, है ना, वहाँ से कहाँ जाएगा, जहाँ पे प्रेशर कम है। जहाँ पे अनइवन सरफेस है, कहीं पे बहुत ऊंचा है, जैसे कि आप सोचो पहाड़ों में, पहाड़ों में बहुत ऊंचा है, ठीक है, तो वहाँ हवा कम है। और ज़मीन में जहाँ हम ना वहाँ रह, जहाँ हम रहते हैं वहाँ बहुत नीचा है, तो वहाँ खूब हवा है, तो हमेशा हवा नीचे से ऊपर जाएगी, इस तरीके से, मतलब अनइवन। तो इसका आंसर क्या होगा, due to uneven heating on the earth. अब होता क्या है, अर्थ पे अनइवन हीटिंग होती है, यानी कि हमें पता है अर्थ के अंदर क्या है, लावा है, लावा पता है ना, लावा। अब लावा की वजह से कहीं कहीं ज़मीन ज़्यादा गर्म है, कहीं कम गर्म है, तो जहाँ ज़्यादा गर्म है वहाँ पे एयर नहीं रही, वहाँ एयर सूख गई, जहाँ कम गर्म है वहाँ खूब एयर रही, तो उसकी वजह से कहीं एयर कहीं ज़्यादा कहीं कम हो गई, और इसकी वजह से मूवमेंट शुरू हो गया, और मूवमेंट शुरू हो गया एयर का, तो उसे ही तो विंड कहा जाता है। तो अब आ गया ना एकदम मस्त समझ में, बस तो यही मेरा टारगेट था। अब अर्थ के सरफेस के पास जो डैश एयर राइजेज अप, हमेशा याद रखना कि अर्थ सर, हम ज़मीन में जो एयर होती है वो गर्म एयर होती है जो ऊपर चली जाती है, और फ्रेश ताज़ा ठंडी एयर हमेशा नीचे आती है। तो warm air rises up and cooler air यानी कि ठंडी हवा नीचे आती है। आगे समझ में? अब अगला, air moves from a region, air moves from a region, या अभी मैंने समझाया था एयर कौन सी रीजन से कौन सी रीजन में जाएगी, हाई ऑफ प्रेशर, यानी कि वो रीजन जहाँ पे प्रेशर जो है, एटमॉस्फेयर का जो प्रेशर है वो हाई है, वहाँ से जाएगी कहाँ, जहाँ एटमॉस्फेयर का प्रेशर कम है। एटमॉस्फेयर वर्ड लिखा नहीं होता, बट जब भी सिर्फ प्रेशर वर्ड यूज़ होता है तो आपको समझ जाना होता है कि एटमॉस्फेयर की बात हो रही है।
फटाफट देखते हैं अगला है suggest two methods to find out wind direction at a given place. आपको पता लगाना है कि किसी भी जगह पे विंड किस डायरेक्शन, किस डायरेक्शन में बह रही है। तो बहुत ही सिंपल है, अपने हाथ में एक पीस ऑफ पेपर लो लंबा सा और उसको खाली छोड़ दो, वो जिधर को भी बहेगा उधर की हवा चल रही है। Take a piece of paper in your hand, allow it to fall free from your hand, it will flow in the direction in which the wind is blowing. समझ में आ गया। इसके अलावा आपके पास क्या होते हैं विंड पेन, यानी कि आप अपनी छतों पे वो लगा सकते हो ऐसे विंड के पेन जो एरो जैसे होते हैं जो और बहुत हल्के होते हैं, जिधर को भी हवा होती है वो उस तरफ को डायरेक्शन कर देते हैं। As simple as that. Read करोगे समझ में आएगा। बहुत स्पीड बढ़ा रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत कम है और आपको बहुत कुछ समझना है, आपका पेपर बहुत क्लोज है, मैं जानता हूँ। देखो, state two experience that made you think that air exerts pressure. कोई भी दो ऐसे एक्सपीरियंस बताओ जिससे आपको क्या लगता है कि एयर जो है प्रेशर एग्जर्ट करती है। इससे हमेशा दिमाग में एक एग्जाम्पल आना जो क्या है बलून फटने का। जब आप बलून को फू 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 फुलाते जाओ एक टाइम पे फट जाता है। कैसे फट जाता है? प्रेशर की वजह से ना। तो इसीलिए balloon and balls can be used only when they are inflated with air. भाई सिंपल सी बात है, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल, इन सब में अगर हवा ना हो तो, तो क्या तुम खेल सकते हो? और हवा होती है तो इनमें प्रेशर आ जाता है, तभी तो ये ज़मीन से वापस टकरा के ऊपर आ जाती हैं। When balloon is overfilled with air, it burst due to excessive air pressure. और बलून को जब ओवरफिल कर दिया जाता है तो फट जाता है, किससे? एक्सेसिव एयर प्रेशर से। आ गया समझ में? मस्त चंगा। अगला एग्जाम्पल क्या है? Compressed air is used in the brake system of stopping trains. इतनी बड़ी बड़ी ट्रेन्स को पता है स्टॉप करने के लिए कंप्रेस्ड एयर का यूज किया जाता है। बस आपको थियोरेटिकली समझना है। You want to buy a house, तुम्हें एक घर खरीदना है। क्या तुम कोई ऐसा घर खरीदोगे जिसमें क्या है, खिड़कियां हैं बट वेंटिलेटर्स नहीं है। वेंटिलेटर्स यानी कि एक तरफ से खिड़की खुली बट सामने वेंटिलेशन यानी कि उसके सामने एक खिड़की का सोर्स जहां से हवा पास हो जाए वो नहीं है। तो भैया ऐसा घर कभी मत खरीदना जहाँ पे वेंटिलेटर्स ना हो या फिर वेंटिलेशन ना हो, क्योंकि वो सेफ नहीं है। कैसे नहीं है कि वहाँ का जो एयर सर्कुलेशन है वो हो ही नहीं पाएगा। एयर सर्कुलेशन यानी कि जो ताज़ा हवा है वो आ रही है, गर्म हवा जा रही है, ताज़ा हवा आ रही है, गर्म हवा जा रही है। तो ये तब होगा जब एक तरफ खिड़की है, दूसरी तरफ वेंटिलेटर है। ऊपर छोटे छोटे होते हैं ना, हमारे घरों में बने होते हैं ऐसे गेट के ऊपर छोटी छोटी जगह, वो वेंटिलेशन होती है। तो अगर वो नहीं होगा तो वार्म एयर आपकी वहीं रह जाएगी, जिससे आपकी भाई तबीयत वबीयत बहुत कुछ खराब हो सकती है। बाकी रीड करोगे समझ में आ जाएगा। मेरा काम है आपको दिमाग में घुसाना। Explain why holes are made in hanging banners and hoardings. जगह पे आपने दीवारों पे देखो बड़े बड़े पोस्टर लगे होते हैं, दीवारों पे नहीं रोड पे जाते हो बड़े बड़े पोस्टर लगे होते हैं ना, बैनर लगे होते हैं, उनमें छेद कर रखे होते हैं। क्यों कर रखे होते हैं? क्यों? क्योंकि एयर एग्जर्ट प्रेशर, एयर के पास प्रेशर है। अगर उस बैनर में कोई छेद ना हो, धड़ाधड़ उस पर प्रेशर आता जाए, प्रेशर आ रहा है, प्रेशर आ रहा है, क्या होगा? पूरा बैनर फट जाएगा। Due to this pressure banners and hoarding flutters flutter and torn when, torn यानी कि फट जाना, when wind is blowing fast, जैसे ही हवा थोड़ी तेज चलेगी वो फट जाएगा। तो क्या किया जाता है, होल्स बना दिए जाते हैं उसमें in banners and hoardings so that wind passes through the holes and they do not become loose and fall down. जिससे क्या होता है कि जो हवा है वो बीच बीच में उनसे पास हो जाती है, जो इतना प्रेशर नहीं बनता है, तो आराम से वो गिरते नहीं हैं। अगला, how will you help your neighbours in case of cyclone approaches to your village. अब भैया साइक्लोन आ गया तुम्हारे विलेज गाँव में, तो उसमें तुम्हें कौन कौन से मेजर्स अपनाने हैं, कौन कौन चीज़ों का ध्यान रखना है, वो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। पहला, I will make them aware of cyclone forecast and warning service. सबसे पहले मैं उनको बताऊंगा कि cyclone forecast and warning service क्या होता है। जब भी भाई कुछ दुनिया में, दुनिया में कह लो या इंडिया में कह लो या कहीं पे भी कोई ऐसी इमरजेंसी आती है तो कुछ ऐसे न्यूज़ चैनल हैं या कुछ वार्निंग सर्विसेज होती हैं जो आपको लगातार नई नई इन्फॉर्मेशन अपडेट देती रहती हैं कि जैसे अभी आपको किस सिटी में किस एरिया में नहीं जाना है, किस एरिया में क्या टूटा पड़ा है, तो अगर आपको अपने कुछ बिछड़ गए लोग उनसे मिलना है तो खाना कहाँ मिल रहा है, इस तरीके की सारी इन्फॉर्मेशन इन पे आती रहती है। तो हम मैं उन्हें उनके बारे में बताऊंगा, जैसे मैं अभी आपको बता रहा हूँ। Rapid communication of warning to the government agencies and all the important places. सबसे पहले क्या किया जाएगा, सबसे पहले रैपिड कम्युनिकेशन मैं करूंगा गवर्नमेंट एजेंसीज और जैसे सिंपल सी बात है जैसे कि एम्बुलेंस, पुलिस और इमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर्स, इन सब पे मैं कॉल करूंगा। Construction of cyclone shelter in the cyclone prone areas. उसके अलावा आप जहाँ पे साइक्लोन प्रोन एरियाज हैं, जहाँ पे साइक्लोन ज़्यादा आते हैं, वहाँ पे ऐसे साइक्लोन शेल्टर्स बनाना, ऐसे शेल्टर जहाँ पे अगर कभी साइक्लोन आ जाता है तो आप वहाँ पे रह सकें। उसके अलावा helping them to shift essential goods, domestic animals etcetera to a safer place. इसके अलावा उनकी हेल्प भी करनी पड़ेगी कि उनका ज़रूरी सामान, एसेंशियल सामान, डोमेस्टिक एनिमल्स, उनके जो एनिमल्स हैं, इन सबको सेफ जगह पे ले जाने के लिए। What planning is required in advance to deal with the situation created by a cyclone. अब एक साइक्लोन आ गया, अगर आने वाला है तो उससे पहले आपको क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। पहला, carefully listening to the warning transmitted on TV and radio. सबसे पहले तो आपको टीवी और रेडियो पे मतलब जो न्यूज़ अपडेट्स आ रही है उनसे आपको वाकिफ़ रहना पड़ेगा कि भैया कब क्या होने वाला है, कितनी देर में तूफान आएगा, कितनी देर में साइक्लोन आएगा, ये सब। मूविंग टू सेफ प्लेस, आपका सेफ प्लेस पे जाना है, सिंपल। इमरजेंसी किट्स अपने साथ रेडी रखनी है, फूड अपने साथ रेडी रखना है इन वाटर प्रूफ बैग, अगर आपने वो नहीं लिया तो फूड खराब हो जाएगा। Not venturing into the sea, गलती से भी सोचना मत ऐसे टाइम पे सी के आसपास जाने का, डूब जाओगे, पता नहीं क्या क्या हो जाएगा। Keeping all the emergency numbers ready, आपको क्या रखना है, इमरजेंसी नंबर्स हमेशा रेडी रखने हैं, याद रखने हैं, कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। कहाँ पे ऐसी जगह है जहाँ पे सबसे कम साइक्लोन आ सकता है, अमृतसर, क्योंकि आसपास दूर दूर तक कहीं पे कोई सी नहीं है। Which of the statement given below is correct, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? लास्ट क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल है कि भैया in winter in winter the winds flow from the land to the ocean. हाँ जी, ये आपने ज्योग्राफी में मैंने पढ़ाया है, अगर नहीं पढ़ा तो कोई दिक्कत नहीं, समझ लो। होता क्या है, जब सर्दियाँ आती हैं तो क्या होता है, जो विंड्स लैंड से, विंड्स जो हैं लैंड से ओशन की तरफ जाने लगती हैं, और गर्मियों में क्या होता है, ओशन से लैंड की तरफ विंड्स आती हैं। ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसी से सीजन चेंज होते हैं। ओके, तो अब देखो ये हो गया, चलो ये तो इसका मतलब सही है और बाकी सब गलत है, आप पढ़ते रहना, सब गलत है, मैंने आपको ऐसे ही बता दिया, यही एक ठीक होगा। तो बस इसी के साथ पूरा चैप्टर में फटाफट खत्म कर लिया। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ऐसी, और बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। कोई भी टेंशन, कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी है तो कमेंट कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, सब कुछ सॉल्व कर देंगे। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and पढ़ते रहिए एंड मौज लेते रहिए।